नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षकों ने कहा, तीन महीने में बोलकर तीन साल बाद भी नहीं दी पक्की नौकरी। वेतनमान व समायोजन की मांग को लेकर पारा शिक्षकों ने शुक्रवार को न्याय मार्च निकाला। टेट पास पारा शिक्षक संघ के आह्वान पर राज्य भर के सभी जिलों से बड़ी संख्या में पारा शिक्षक पुरानी विधानसभा मैदान में जुटे और वहां से तिरंगा झंडे के साथ जुलूस की शक्ल में डोरंडा स्थित शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास तक पद यात्रा करते हुए पहुंचे। वहां आयोजित सभा को संबोधित करते हुए संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रमोद कुमार ने कहा है कि राज्य सरकार ने चुनाव पूर्व अपने घोषणा पत्र में सरकार गठन के तीन माह के भीतर पारा शिक्षकों को वेतनमान देते हुए समायोजित करने का वादा किया था, लेकिन लगभग तीन साल बाद भी यह घोषणा पूरी नहीं हुई। राज्य सरकार के महाधिवक्ता ने भी सरकार को लिखित राय सौंपी थी कि टेट पास पारा शिक्षकों को वेतनमान देते हुए समायोजित किया जा सकता है और इसके कोई भी विधिक अड़चन नहीं है। राज्य सरकार ने इन तमाम तथ्यों को दरकिनार करते हुए मानदेय में मामूली बढ़ोतरी करते हुए एक द्वयोम दर्जे की नियमावली गठित कर दी है। पारा शिक्षकों ने यह चेतावनी भी दी है कि एक सप्ताह के भीतर यदि सरकार वेतनमान और समायोजन के विषय पर आधिकारिक पहल और वार्ता नहीं करती है तो मुख्यमंत्री आवास का भी घेराव किया जाएगा। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा, चुनाव आयोग का लिफाफा ऐसा चिपका कि खुल ही नहीं रहा है। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि चुनाव आयोग से आया लिफाफा ऐसा चिपका है कि खुल ही नहीं रहा है। रांची में मीडिया ने जब राज्यपाल से चुनाव आयोग की सिफारिश से जुड़े सवाल किए तो उन्होंने मजाकिया लहजे में मीडिया को ऐसा जवाब दिया है कि सबकी हंसी छूट गई। बता दें, जेएमएम सांसद महुआ माझी ने कहा है कि राज्यपाल को चुनाव आयोग की सिफारिश सार्वजनिक करने में अब देर नहीं करनी चाहिए। इसको लेकर सब हैरान हैं। एक भ्रम की स्थिति बनी हुई है। जब हम लोगों ने राज्यपाल से मुलाकात की तो उस समय कहा गया कि रिपोर्ट जल्द ही सार्वजनिक किया जाएगा। उसके बाद सीएम हेमंत सोरेन ने भी उनसे मुलाकात की, उसके बाद दिल्ली भी गए। हम लोगों के बीच एक भय का माहौल बना हुआ है कि कहीं ऑपरेशन लोटस को अंजाम नहीं दिया जा रहा। कांग्रेस के तीन विधायक कैश प्रकरण में फंसे हैं। राज्यपाल को चाहिए कि इस मामले पर जल्द से जल्द संज्ञान ले। Jharkhand में लोकसभा की चुनाव की तैयारी में जुटी बीजेपी। लोकसभा चुनाव 2024 में Jharkhand में बीजेपी सभी 14 सीटें जीत कर दिखाएगी, यही लक्ष्य लेकर मैं Jharkhand आया हूं, ये कहना है Jharkhand बीजेपी के नए प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी का। शुक्रवार को रांची स्थित बीजेपी दफ्तर में अपने स्वागत संबोधन में नए प्रभारी ने कहा है कि पार्टी ने अगले लोकसभा चुनाव में Jharkhand विजय का लक्ष्य देकर उन्हें यहां भेजा है। शुक्रवार को Jharkhand बीजेपी के नवनियुक्त प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी का प्रदेश बीजेपी कार्यालय में जोश और उत्साह के साथ स्वागत किया गया। पार्टी संगठन से जुटे सभी नेता और कार्यकर्ताओं ने फूल माला देकर अपने प्रभारी का स्वागत किया।
मुख्य सचिव को अवमानना नोटिस, परिवहन सचिव का वेतन रुका। Jharkhand हाई कोर्ट ने जमीन विवाद से जुड़े एक मामले में स्पष्ट जानकारी नहीं दिए जाने पर राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह और देवघर के तत्कालीन अंचलाधिकारी अनिल कुमार सिंह को अवमानना नोटिस जारी किया है। अदालत ने उनसे पूछा है कि क्यों नहीं उनके खिलाफ अवमानना की कार्रवाई शुरू कर दी जाए। अदालत ने मुख्य सचिव से पूछा है कि क्यों नहीं केंद्रीय कार्मिक विभाग से उनके रिकॉर्ड में यह प्रतिकूल टिप्पणी दर्ज करने को कहा जाए कि उन्हें न्यायिक कार्य में दिलचस्पी नहीं है। अदालत ने राज्य के कार्मिक विभाग को देवघर के तत्कालीन अंचलाधिकारी को नोटिस भेजकर यह पूछने को कहा गया है कि 14 जून 2022 के कोर्ट के आदेश का पालन क्यों नहीं किया गया। राज्यपाल ने कहा 2025 से पहले टीबी मुक्त हो Jharkhand. राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि सभी के सहयोग से वर्ष 2025 से पहले भी Jharkhand टीबी से मुक्त हो सकता है। ऐसा कर राज्य पूरे देश के लिए एक मिसाल पेश कर सकता है। राज्यपाल ने शुक्रवार को आड्रे हाउस में टीबी मुक्त भारत अभियान का Jharkhand में शुभारंभ के अवसर पर अपने संबोधन में ये बातें कही। उन्होंने कहा है कि टीबी मुक्त Jharkhand बनाने के लिए केवल डॉक्टर व अस्पतालों के भरोसे रहने से काम नहीं चलेगा, हर वर्ग को इस अभियान से जोड़ना होगा। इससे पहले राज्यपाल तथा स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने अभियान का विधिवत शुभारंभ किया। इससे पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 9 सितंबर को पूरे देश में इसका शुभारंभ किया था। रघुवर दास ने फिर दिखाए अपने कड़वे तेवर। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति के निर्धारण संबंधी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की घोषणा को न्यायालय की अवमानना करार दिया है। भाजपा के प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से मुखातिब रघुवर दास ने ओबीसी आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाने को लेकर भी राज्य सरकार की आलोचना की। उन्होंने कहा है कि ओबीसी का आरक्षण बगैर आर्थिक सर्वे के बढ़ाना असंवैधानिक है। उन्होंने आरोप लगाया है कि हेमंत सरकार के कार्यकाल में उनतीस हजार करोड़ से अधिक का अवैध उत्खनन हुआ है। एक ही परिवार के खाते में सारा पैसा गया है। केंद्रीय एजेंसियों को इस पर संज्ञान लेना चाहिए। जनता इससे आक्रोशित है। रघुवर दास ने कहा है कि राज्य गठन के बाद लागू की गई स्थानीयता नीति के संकल्प को उच्च न्यायालय ने दो बार गलत ठहराया। उन्होंने अपने शासनकाल में दो बार सर्वदलीय बैठक बुलाकर सबके सुझाव लिए और उन्नीस सौ पचासी को कट ऑफ डेट बनाया। Jharkhand के पैंसठ हजार शिक्षकों को मिलेगा दस लाख का बीमा। Jharkhand में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत पैंसठ हजार पारा शिक्षकों का बीमा होगा। उन्हें ग्रुप बीमा तथा दुर्घटना बीमा से जोड़ा जाएगा। ग्रुप बीमा में जीवन बीमा तथा सेवानिवृत्त लाभ दोनों शामिल हैं। इससे पारा शिक्षकों को साठ वर्ष की सेवा पूरी करने पर उन्हें एक मुश्त राशि सेवानिवृत्त लाभ के रूप में मिल सकेगी, ताकि उक्त राशि से वे आगे का जीवन ठीक ढंग से बसर कर सके। सबसे बड़ी बात यह है कि इन सभी सुविधाओं का लाभ समग्र शिक्षा अभियान के तहत ही कार्यरत प्रखंड साधन सेवियों और संकुल साधन सेवियों के अलावा कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालयों में कार्यरत शिक्षिकाओं व कर्मियों को भी मिलेगा।
माओवादी कमांडर विनय पर बिहार से ज्यादा Jharkhand में था इनाम, दो साथी गिरफ्तार। बिहार और Jharkhand पुलिस और सीआरपीएफ के संयुक्त कार्रवाई में पकड़ा गया विनय यादव उर्फ मुराद उर्फ गुरुजी भाकपा माओवादी संगठन का अत्यंत महत्वपूर्ण उग्रवादी था। प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी में इनका ओहदा रीजनल कमेटी सदस्य और प्रमुख थिंक टैंक था। यह जानकारी पलामू एसपी चंदन कुमार सिंह ने दी है। इस पर बिहार सरकार ने तीन तो Jharkhand सरकार ने पंद्रह लाख इनाम घोषित कर रखा था। दीपक प्रकाश ने कहा, संथाल परगना बांग्लादेशी घुसपैठ का मुख्य केंद्र। राज्य में जब से झामुमो, राजद और कांग्रेस की सरकार बनी है तब से बांग्लादेशी घुसपैठ तेजी से बढ़ी है। इसका मुख्य केंद्र बिंदु संथाल परगना ही है। यह बात भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने शुक्रवार को परिसदन में कही। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि साहेबगंज के राजमहल में बड़ी संख्या में घुसपैठी हुई है। जनसंख्या में भारी अंतर आया है। आर्थिक रूप से देश पर बोझ तो पड़ा ही है, यहाँ के लोगों का रोजगार भी प्रभावित हुआ है। घुसपैठ की वजह से लगातार अपराध में वृद्धि हुई है। हेमंत सरकार के संरक्षण में सब फल फूल रहे हैं। इन लोगों का वोट बैंक के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। पुरानी पेंशन की खुशी में सचिवालय कर्मियों ने किया सीएम का अभिनंदन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को Jharkhand विधानसभा परिसर में Jharkhand सचिवालय सेवा संघ एवं Jharkhand विधानसभा सचिवालय के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित धन्यवाद ज्ञापन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि सरकारी कर्मियों के लिए रिटायरमेंट के बाद पेंशन सबसे बड़ा सहारा होती है। यह उनके बुढ़ापे की लाठी होती है। ऐसे में वे पूरे मान सम्मान के साथ जीवन यापन कर सके। इस बाबत हमने राज्य सरकार के कर्मियों के लिए पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने का निर्णय लिया है। इस अवसर पर राज्य सरकार के कर्मियों ने यह अहम फैसला लेने के लिए मुख्यमंत्री के प्रति आभार जताते हुए उनका जोरदार स्वागत किया है। Jharkhand की आंगनवाड़ी सेविका एवं सहायिकाओं को बोनस देने की तैयारी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आंगनवाड़ी सेविका एवं सहायिकाओं को यह भरोसा दिलाया है कि Jharkhand के सभी आंगनवाड़ी केंद्रों को सुसज्जित किया जाएगा। बिजली, पानी और शौचालय समेत सभी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी। आपके सुरक्षित भविष्य के लिए मानदेय एवं सुविधाओं को लेकर सरकार आगे भी ठोस निर्णय लेती रहेगी। इतना ही नहीं, संसाधन जुटाए जा रहे हैं ताकि आपको बोनस दिया जा सके। इस अवसर पर सेविका सहायिकाओं ने राज्य सरकार द्वारा चयन एवं मानदेय नियमावली 2022 को मंजूरी देने के लिए मुख्यमंत्री के प्रति आभार जताया है। Jharkhand में सरकार आपके द्वार का दूसरा चरण होगा शुरू। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का पहला चरण काफी कारगर रहा था। अब इस कार्यक्रम का दूसरा चरण शुरू किया जा रहा है। लोगों से आग्रह है कि इस चरण में भी सरकार की योजनाओं से जुड़े। मुख्यमंत्री ने कहा है कि वे भी व्यक्तिगत रूप से इस कार्यक्रम में शामिल होंगे और ग्रामीणों से रूबरू होकर उनकी समस्याओं से अवगत होते हुए उनका निराकरण करेंगे।
मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand गरीब पिछड़ा राज्य नहीं है, लेकिन इसे पिछड़ा बनाया गया है। पिछले 20 सालों में इस राज्य और यहाँ के जनमानस के प्रति सरकारों की संवेदना नहीं रही। जब से हमारी सरकार आई है, हम मूलवासियों, आदिवासियों सहित सभी गरीबों और जरूरतमंद लोगों के हित में निर्णय ले रहे हैं। हम राज्य के स्वाभिमान और राज्यवासियों के मान सम्मान से समझौता नहीं करने वाले, आपको आपका हक और अधिकार हर हाल में देंगे। सीएम Hemant ने सभी दुर्गा पूजा समितियों के प्रतिनिधिमंडल को दिया भरोसा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सुरक्षा के साथ बिजली, पानी एवं साफ सफाई को लेकर प्रशासन को आवश्यक निर्देश दे दिए गए हैं। रांची जिला दुर्गा पूजा समिति और महानगर श्री दुर्गा पूजा समिति ने मुख्यमंत्री को सपरिवार विभिन्न पूजा पंडालों का भ्रमण और मां का दर्शन व आशीर्वाद लेने के लिए आमंत्रित किया है। सीएम ने कहा है कि दो वर्षों के बाद इस बार पूरे उल्लास, उमंग और धूमधाम के साथ दुर्गा पूजा का त्यौहार मनाए जाने की तैयारी जोर शोर से चल रही है। अब और आकर्षक पूजा पंडाल बनाए जा रहे हैं। हर व्यक्ति और हर तबका इन त्योहारों का पूरा आनंद ले, शांति एवं सद्भाव का माहौल बना रहे और पर्व का समापन अच्छे से हो जाए। Jharkhand में साइबर अपराध के 617 केस दर्ज, 417 अरेस्ट। Jharkhand में इस वर्ष साइबर अपराध के कुल 617 केस दर्ज किए गए हैं। इनमें से 417 साइबर अपराधियों की गिरफ्तारी हुई है। Jharkhand पुलिस की ओर से सीएम हेमंत सोरेन की ये जानकारी पुलिस अधीक्षकों के साथ समीक्षा बैठक में दी गई। इस दौरान सीएम ने कहा है कि लॉ एंड ऑर्डर को कैसे बेहतर बनाए रखे, इस पर आपको अपने स्तर पर कार्य करने की जरूरत है। अपराध के कई चेहरे हैं, तरह तरह के आपराधिक मामले सामने आ रहे हैं। साइबर अपराध और महिला उत्पीड़न जैसी घटनाएं बढ़ रही है, इनसे निपटने के लिए ठोस रणनीति बनानी चाहिए। टाटा फुटबॉल एकेडमी में दाखिला के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू, 14 नवंबर को ट्रायल। भारत की सबसे प्रतिष्ठित और पहली football academy Tata football academy में दाखिला के लिए खिलाड़ियों का ट्रायल 14 नवंबर को Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर में होगा। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन से फोर स्टार एक्रीडिटेड दर्जा हासिल कर चुकी टाटा फुटबॉल एकेडमी की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो गई है। आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर विजिट कर सकते हैं। खिलाड़ियों का टीएफए में सिलेक्शन होने के बाद अगले चार वर्षों तक फ्री में ट्रेनिंग दी जाती है। खिलाड़ियों को शिक्षा भी दी जाती है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.